जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सावन माह 2023 कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा और इस बार सावन सोमवार के कितने व्रत पड़ेंगे और आपको सावन सोमवार के कितने व्रत रखने होंगे, आठ या चार। इसके अलावा बताऊंगी कि रक्षाबंधन का त्यौहार साल 2023 में कब मनाया जाएगा और इस साल अधिक मास भी लग रहा है। ये भी बताऊंगी कि अधिक मास कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा। और बहुत लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या इस साल नए व्रत की शुरुआत कर सकते हैं या नहीं। क्या इस साल पहली बार सावन सोमवार का व्रत, सोलह सोमवार का व्रत या मंगला गौरी का व्रत या तीज के व्रत रख सकते हैं या नहीं। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक इस वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सावन का महीना भगवान भोलेनाथ को बेहद ही प्रिय है और इस साल अधिक मास होने के कारण सावन एक नहीं बल्कि दो महीने का होगा। इस साल सावन 59 डेज का होने वाला है और इस साल सावन सोमवार के व्रत भी चार नहीं पूरे आठ सावन सोमवार के व्रत पड़ेंगे। इसलिए इस बार सावन माह बेहद ही खास रहने वाला है। दोस्तों, सावन का महीना भगवान भोलेनाथ को समर्पित है और सावन माह के दौरान कई लोग कांवड़ यात्रा भी लेकर जाते हैं। भगवान शिव का जलाभिषेक, दुग्ध अभिषेक करके उन्हें प्रसन्न करने की कोशिश भी करते हैं। आपको बता दें कि हर तीन साल में एक अतिरिक्त मास यानी अधिक मास या मलमास पड़ता है, जिसे पुरुषोत्तम मास के नाम से जानते हैं और इस साल सावन माह के बीच में अधिक मास पड़ रहा है। दोस्तों, अधिक मास भगवान श्री हरि विष्णु जी को बेहद ही प्रिय है, इसीलिए इस बार सावन माह में पूजा अर्चना करने से भोलेनाथ जी के साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु जी की भी कृपा बरसेगी। चलिए जान लेते हैं कि इस साल सावन माह कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा। तो आपको बता दूं कि इस साल सावन 4 जुलाई 2023 से शुरू हो रहा है, जो कि 31 अगस्त 2023 को समाप्त होगा। और इस साल अधिक मास की शुरुआत 18 जुलाई 2023 को हो जाएगी और अधिक मास की समाप्ति 16 अगस्त 2023 को हो रही है। दोस्तों, इस बार अधिक मास सावन के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के बीच में पड़ रहा है और इस साल सावन का कृष्ण पक्ष 4 जुलाई से 17 जुलाई तक चलेगा और इसके बाद 18 जुलाई से 16 अगस्त तक अधिक मास रहेगा और फिर 16 अगस्त से 31 अगस्त तक सावन का शुक्ल पक्ष चलेगा, जिसकी वजह से इस साल सावन के सोमवार चार नहीं बल्कि पूरे आठ सावन सोमवार के व्रत पड़ेंगे।
चलिए जान लेते हैं इस साल सावन सोमवार व्रत की तारीखें क्या-क्या रहेंगी। आपको बता दूं कि इस साल सावन का पहला सोमवार 10 जुलाई को पड़ेगा। सावन का दूसरा सोमवार 17 जुलाई को रहेगा। सावन का तीसरा सोमवार 24 जुलाई को रहेगा। सावन का चौथा सोमवार 31 जुलाई को रहेगा और सावन का पांचवा सोमवार 7 अगस्त को रहेगा और सावन का छठा सोमवार 14 अगस्त को रहेगा। सावन का सातवां सोमवार 21 अगस्त को रहेगा और सावन का आठवां सोमवार 28 अगस्त को पड़ेगा। तो ऐसे में बहुत लोग ये जानना चाहते हैं कि इस साल सावन के आठ सोमवार व्रत पड़ रहे हैं, तो क्या आठ सावन सोमवार के व्रत रखना जरूरी है? क्या हम चार सावन सोमवार के व्रत नहीं रख सकते? दोस्तों, इस साल अधिक मास पड़ने की वजह से आठ सावन सोमवार के व्रत पड़ रहे हैं और अधिक मास सावन के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के बीच में पड़ रहा है, यानी अधिक मास से पहले दो सावन सोमवार के व्रत पड़ेंगे और अधिक मास समाप्त होने के बाद भी दो सावन सोमवार के व्रत पड़ेंगे। तो वैसे तो आपको इस साल आठ के आठों सावन सोमवार के व्रत रखने चाहिए, लेकिन किसी कारणवश आप कम सावन सोमवार के व्रत रखना चाहते हैं तो आप अधिक मास के सावन सोमवार के व्रत छोड़कर अधिक मास के पहले और बाद में जो चार सावन सोमवार के व्रत पड़ रहे हैं तो आप उन चार सावन सोमवार के व्रत रख सकते हैं। या कुछ लोग सिर्फ सावन शुक्ल पक्ष के सोमवार के व्रत रखना चाहते हैं तो अधिक मास समाप्त होने के बाद दो सावन सोमवार के व्रत पड़ेंगे तो आप दो सावन सोमवार के व्रत भी कर सकते हैं। आप अपनी इच्छा के अनुसार सावन सोमवार के व्रत रख सकते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। और अब बहुत लोग जानना चाहते हैं कि इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाएगा, तो आपको बता दूं कि इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार 30 अगस्त 2023 दिन बुधवार को पड़ेगा। इसके अलावा बहुत लोगों का सवाल है कि क्या इस साल नया व्रत उठा सकते हैं या नहीं, यानी इस साल अधिक मास पड़ने की वजह से नया व्रत की शुरुआत की जा सकती है या नहीं। जैसे सावन सोमवार का व्रत, मंगला गौरी का व्रत, या बहुत से लोग सावन से 16 सोमवार का व्रत भी शुरू करते हैं। तो इस साल अधिक मास यानी मलमास पड़ने की वजह से क्या नया व्रत उठा सकते हैं, यानी जो लोग पहली बार व्रत कर रहे हैं क्या वे व्रत रख सकते हैं या नहीं। या इसके अलावा कुछ महिलाओं की इसी साल शादी हुई है तो उनके मन में भी ये सवाल है कि क्या वे इस साल तीज का व्रत उठा सकती हैं या नहीं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अधिक मास या मलमास जब भी पड़ता है तो इसमें कोई भी नया व्रत शुरू नहीं करना चाहिए। मलमास यानी अधिक मास में कोई भी नया व्रत शुरू करना शुभ नहीं माना जाता है।
लेकिन जो लोग सावन सोमवार का व्रत या मंगला गौरी का व्रत पहली बार रखना चाहते हैं तो वह लोग इस साल व्रत शुरू कर सकते हैं, क्योंकि अधिक मास सावन के बीच में पड़ रहा है और व्रत आप पहले सोमवार या मंगला गौरी का व्रत सावन के पहले मंगलवार से शुरू कर सकते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। लेकिन जो लोग सोलह सोमवार का व्रत स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत से लोग सावन के शुक्ल पक्ष के सोमवार का इंतज़ार करते हैं। तो आपको बता दूं कि इस साल आप सावन के शुक्ल पक्ष से कोई भी व्रत शुरू ना करें, क्योंकि इससे पहले अधिक मास लग चुका होगा। जिसे भी सोलह सोमवार का व्रत स्टार्ट करना है, वे सावन के पहले सोमवार से ही व्रत शुरू करें। आप अधिक मास में या अधिक मास पड़ने के बाद कोई भी नया व्रत शुरू ना करें। और जिनकी इस साल शादी हुई है, वह भी ध्यान रखें कि इस साल अधिक मास के बाद जो भी सुहाग वाले व्रत पड़ेंगे, जैसे तीज का व्रत, करवा चौथ का व्रत, जितिया का व्रत, छठ पूजा आदि, ये सभी व्रत पहली बार जो भी उठाना चाहती हैं तो वह इस साल नया व्रत शुरू ना करें, क्योंकि ये सारे व्रत अधिक मास के बाद पड़ेंगे और अधिक मास पड़ने के बाद नए व्रत की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। ऐसा करना शुभ नहीं माना जाता है। तो बोलो शंकर भगवान की जय, बोलो माँ पार्वती की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।